अगर आपको वीडियो क्लियर नहीं दिख रही हो तो आप लोग प्लीज़ रिजोल्यूशन को बढ़ा लें। और दूसरा कि मैं एक कीवर्ड जो भी है उस पर मैं एक एक वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको ईज़िली समझने में आसानी हो और आप बेटर चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो irrigationwater क्या होता है? तो irrigationwater जो है हमारे यहाँ <clears throat> सारे वाटर को हम लोग इरिगेट, इरिगेशन पर्पज़ से यूज़ नहीं कर सकते। तो पर्टिकुलर वाटर जो हमारे इरिगेशन के लिए सूटेबल हो, तो ये क्वालिटी ऑफ irrigationwater में आएगा। बट मैं आपको एक रफ आइडिया देता हूँ कि पूरे अर्थ पे वाटर क्या है। वाटर 97% ओशियन में पाया जाता है, 2.6% जो है फ्रेश वाटर है। और 2 पॉइंट फ्रेश वाटर भी हमें अलग-अलग सोर्सेज से मिलते हैं, जैसे पोलर आइस कैप हो गया, ग्राउंड वाटर से, ये सारी चीज़ों से, लेक से, स्ट्रीम से, रिवर से। तो आप लोग इस चीज़ को देखें। फिर water resourceinindia में क्या है, इंडिया का जो एवरेज रेनफॉल है 1194 मिलीमीटर है, मतलब एवरेज रेनफॉल, ऐसा नहीं कि मतलब पर्टिकुलर एरिया का, टोटल एरिया का। जैसे मानसिक राम जो है वो वहाँ सबसे ज़्यादा रेनफॉल है, सबसे ड्राइस्ट प्लेस क्या है, जैसलमेर। तो लेकिन हमारा पूरा ऑल ओवर इंडिया का हम कैलकुलेट करें तो एवरेज रेनफॉल 1194 मिलीमीटर है। और हमारा ज्योग्राफिकल एरिया है 328 मिलियन हेक्टेयर। तो हम टोटल रेनफॉल हमारे यहाँ कितना वाटर अवेलेबल है तो हम ये कैसे पता करेंगे? तो 1194 मिलीमीटर को 328 मिलियन हेक्टेयर से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 392 मिलियन हेक्टेयर एमएम होगा, और ये अप्रॉक्सीमेट है 40 मिलियन हेक्टेयर एमएम। तो हमने सुविधा के अनुसार, हो सकता है कभी कभी थोड़ा ज़्यादा बारिश हो जाए, तो एक एवरेज अप्रॉक्सीमेशन ले लिया 400 मिलियन हेक्टेयर एमएम। तो हमेशा आप लोग याद करते होंगे कि 400 मिलियन हेक्टेयर एमएम, अब याद करने की जरूरत नहीं, आप लॉजिकली इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब आते हैं कि टोटल प्रिसिपिटेशन कैसे होता है। तो हमारे यहाँ क्या होता है, दो बार, एक तो नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है, एक साउथ वेस्ट मानसून होता है। तो मानसून से हमारा जो टोटल है 300 मिलियन हेक्टेयर एमएम, वो मानसून से कलेक्ट होता है, और रेस्ट जो 100 मिलियन हेक्टेयर एमएम है वो अदर सोर्सेज से कलेक्ट होता है। तो टोटल प्रेसिपिटेशन में हम लोग यो जाता किधर है, तो इनफिल्ट्रेशन इनटू सॉइल, जैसे बारिश हुई या कहीं लेक जा रहा है तो डायरेक्टली वो इनफिल्ट्रेट हो जाता है सॉइल में, तो 250 मिलियन हेक्टेयर एमएम जो है वो इनफिल्ट्रेट हो जाता है। और इमीडिएट एवेपोरेशन 70 मिलियन हेक्टेयर एमएम, जैसे बारिश हुई, ठीक है, तो बारिश हुई तो टोटल एब्जॉर्ब नहीं होगा, सूखी ज़मीन पे हुई तो धीरे धीरे एवेपोरेट कर जाएगा, ठीक है। और सरफेस फ्लो कितना होता है, 115 मिलियन हेक्टेयर एमएम। अब इनफिल्ट्रेशन ऑफ इनटू सॉइल दो पार्ट में बढ़ जाता है, एक तो या तो सॉइल मॉइस्चर के रूप में एक्यूमुलेट कर लेता है माइक्रोपोर्स माइक्रोपोर्स में, या फिर ग्राउंड वाटर यानी वो रिचार्ज हो जाता है। तो सॉइल मॉइस्चर के फॉर्म में 165 मिलियन हेक्टेयर एमएम है और ग्राउंड वाटर में 50 मिलियन हेक्टेयर एमएम है।
और सरफेस फ्लो में 115 मिलियन हेक्टेयर एमएम है तो रेनफॉल में 105 मिलियन हेक्टेयर एमएम चला जाता है और स्नोफॉल में 10 मिलियन हेक्टेयर एमएम हो जाता है। तो ओवरऑल ये हमारा कैलकुलेटेड डाटा है कि हमारा irrigationwater कितना है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि irrigationwater का कैसे वो कितने को प्लांट को अवेलेबल है, नहीं अवेलेबल है, क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, तो ये सब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आप लोग इसको हैंड रिटन में लिखने की कोशिश कीजिए। जब आप अपने हाथ से लिखेंगे तो चीज़ों को ज़्यादा अंडरस्टैंड करेंगे। आप सोचेंगे जेरोक्स प्रिंट आउट कर देंगे तो ठीक है वो लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन आप एक आप अपने अंदर एक ऐसा एटीट्यूड डेवलप कीजिए कि हम वो चीज़ को हैंड रिटन में लिखें। इसलिए आप मैं पीपीटी बनाने से ज़्यादा हैंड रिटन नोट्स ही दे रहा हूँ ताकि आप उसको आप भी कोशिश कीजिए हैंड रिटन में आपका एक परफेक्ट नोट्स हो जाए। Thank you, thank you so much.